असलाम नेकूम मैं हूँ याहिया की मम्मा आज जनाब बन रहे हैं माश की दाल के दही बढ़े और छोले क्योंकि याहिया के बाबा घर में है तो जिस दिन वो घर में होते हैं उस दिन हम दोनों चटोरे मिया भी भी कुछ न को छुटी-छुटी चीजे बनाते रहते हैं अच के साथ शेयर करूंगी और यह समान बढ़ा है इसकी चटनी मनेगी तो आप पीसने जा रहे हैं फिर इन्शालता आप इसकी दिखाती हूं कि कितना गाडा रखना है इसको और क्या रखना है यह इस तरह से पहले इसको छलने में डालके इसका सारा पानी निकाल लेंगे पीस तो पीसने के लिए देखेंगे अगर जरूरत पड़ी तो अच्छा इसमें बहुत ही कम जैसे के हाफ टीस्पून तक्रीबन इसमें पेसीवी लाल मिर्श डाल दिया और वन टीस्पून भरके अभी नमक डाल देती हूं फिर उसके बाद जब तलेंगे ना तब भी एक ट्र तक्रीबन हमें गाड़ा रखना है यह देखें अब तक्रीबन इतना गाड़ा हो यह इसमें सोडा नहीं डाला है क्योंकि माश की दाल के दाई बड़े में मैंने एक दफ़ा सोडा डाला था तो वह जब मैंने ऑईल में डाला तो वह बिखर बिखर से रहते है उससे मूं की की दाल का जो बैटर है वो हमने पीस के रखा है थोड़ा सा उसको शैटल करने के लिए दस मिनट के लिए फ्रिज में जब तक मैंने सोचा चटनी बना लू तो उसमें याया के बाबा को ग्रीन चटनी चाहिए होती है याया भी स्कूल से आ गए है याया अज स्कूल में लंच अच्छा खाया याया तुमनें पूरा कहीं खाई ही ना लियो चलो खाया अच्छी बात है अगर थोड़ा सा भी खाया तो गुड़ बॉइ तो चट्टी के इंग्रीडियंट्स हैं पौदीना मतलब हैंड़ फूल अजतने भी वर्जी है लोग मैं इसमें कोई एसेच कॉंटिटी वाइज नहीं बना दी जटनी कभी भी तो रैंडम ही कॉंटिटी हमिशा यूज करती हूँ पौदीना ले लिया अच्छा खासा हरद पौचा दही इनके साथ चटनी बनाते हैं तो फिर दिखाती हूं चटनी कैसी बनी यह देखें कि चटनी पेस गई है इतनी गाड़ी तकरीबन चटनी बिलकुल हलका सा पानी डाल के चौपर नहीं सौरी ब्लैंडर में ताके गाड़ी-गाड़ी सी चटनी पेस जाए यह जाने 10 मिनट हो गए थे तो अब दही बड़े ओल में डालना शुरू करती है मुझे तो पही चम्चे से यह रालना आता है मेरी बड़ी बहन है माशालल से हाथ से इतने अच्छे दही बड़े डालती है ओल में बड़े-बड़े सारे कुब उनकी साइस के बनते है याया कि आपा को बहुत पसंद है लेकिन मुझसे वह नहीं डल पाते है तो मैं तो चम्चे से ही डालती हूं इस साइस के बन जाते है जब यह पूरे फ्राइ हो जाएंगे न तो इनको बस क्योंकि यह भी फ्रैशी बन रहे तो अगर आप एक मिनट भी पानी में सोख करें थुड़ नमक आड़ करके खटे मीटे से बनारी है तो थोड़ा से शकर भी आड़ कर दें दही के अंदर तो और होता है कि थोड़ा सं मिथास भी आ जाती है दही बडों के अंदर तो अब यह पूरे प्राइज करके फिर इन्शाललत अला इसका नहीं रादी करेंगे चलें आप जब तक के याया कि बाबा आप फ्राइ कर रहे है तो जब तक के फिर मैं छोले की चार्ज लालेते हूं यह देखे यहां पर इस तरह से बॉयल छोलों के टेन आते हैं तो यह हमारे लिए असानी होती है कि बस इसको खोला और यूस कर लिया तो यह देखे मीडियम तक करीबन फ्लेम रखी विये और इसको पलटनक अभी रूख जाए अभी नीचे से हो जाए तो पर यह सार फ्राय जाएंगे भाई में याया कि बाबा भी बहुत अच्छे को क्या है और किसे दिर इंशालतला यह कुछ बना रहे होंगे तो फिर मैं इनकी वीडियो शूट अच्छा जी चोलो में डालने के इंग्रीडियंट्स कुछ चाट मसाला है काला नमक है इमली की चटनी है यह रेडिमेड यूज कर रही हूं है फिलाद क्योंकि हमारा आचाना की प्लान बना है अदर्वाइस घर में भी बहुत मज़ी की चटनी बनती है और हरी चटनी अभ यह थे अ ऐसी प्यास कड़े ऐस कर जाती है आप अप एड्जस्स कीमटे हैं मोटा ऑकव प्यास को आपको करना होतो अब यह क्यों थोड़ी बारीक चाहिए इस ताहिए ने मुझात इसको कर लिया यह जनाब यह थी बड़े बड़े बन को थोड़ी देर के लिए थोड़ा नीम गरम पानी में सोग करेंगा फिर इंशालत कि अलाइक टी टीकड़ कर रही हो तो मैं द्री चौलर कि टयारी कर तो इसमें मैंने मसाले टाल दिये ते जो मैं आपको दिखायते थोड़ा सा टिमातर काटा है अगर दली को अगर आपको पतला अच्छा लगता है तो आपसे थोड़ा सा पानी या दूद्ध कोई भी चीज मिक्स कर सकते हैं और यह बड़ों को इस तरह से हाथ से प्रेस कर वैंने इसको पानी में सोख कर लिया थोड़ी देर के लिए अभी प्रेस करकर के इसमें इस तरह से डालते हैं कि अगरा में भी बहुत ज्यादा तो मुझे हाथ से सही से इतना वह नहीं हो रहा है थोड़ा सा चंचा यूज कर लेती हूं ताकि हाथ मेरे गर्म-गर्म पानी उसका ना चाहे है यह जनाब याली रेडी हो गए है दही बड़े यह इसके उपर मैंने इमली की चटनी और च अब जरा प्लेट बनाके भी दिखाएं एक मज़ेदार सी देखाता हूं मुझा पानी आना चुरू हो गया प्लेट बनाता हूं बिसमिल्लार रख्मान रहीम यह देखें जी छोले लिया हमने आपज पेजाए कर लें इसके दही बड़ा हूई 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 जबर्दस्त हूई हूई है पोड़ा समय लग गया है चाले हूँ यह चटनी राल रहे हैं इसके अंदर चाट मसाला पापड़ी चले जी अच्छा चोले यह मिक्स वाले होते हैं इसकी छोलों की और भी रैसिपी होती है वह आप भी हुआ करेंगी वह थोड़े से अलग बनाइए जाइए अगर पसंद आए तो अच्छा एक दूसी बात यह है कि आप बहुत मार्शाललह से जितने भी मेरे फैमिली मेंबर्स हैं दोस्त हबाब हैं उस सब लोग बहुत पसंद कर रहे हैं वीडियो को तो बस सबसे रिक्वेस्ट है कि साथ साथ सब्सक्राइब भी क पड़ेंगे फिर सबके पास और्टमाटिकली मेरी वीडियो जाएंगी थैंक यू सो मच अलाफेज लाफेज